Hello Everyone, Welcome to Zinging Life आज मैं आप सब के लिए लेकर आई हूँ हरी मिर्च की सबची की रेसिपी हरी मिर्च की सबची जो की हलवाई बनाते हैं बिलकुल भी तीक ही नहीं होती है तो आज मैं आप सब के साथ में हलवाई भाया की वही रेसिपी लेकर आई हूँ तो आईए चलिए जानते हैं उनका सीक्रेट तो सबसे पहले भाया ने चार कीलो हरी मिर्च को लंबे-लंबे साइज में कट कर लिया है फिर कड़ाई में डाला है तीन सो ग्राम के बराबर ओल ओल की गरम हो जाने पर उन्हों ने डाला है चौथाई कटोरी के बराबर जीरा और आप इसमें डाल देंगे ये कटी हुई हरी मिर्च अब इसमें भाया ने डाल रहे हैं नमक स्वाद की अनुसार आपको नमक इसमें एड़ करना है अब इसमें डाली जाएगी हल्दी पाउडर तो अब भाया डाल रहे हैं इसमें हींग तो ये छोटी वाली होती है न डिबी आधी डिबी इसमें हींग डाल दी है और लगातार इसको चलाते हुए पका रहे हैं और अब इसमें डाली है 50 ग्राम राई और 50 ग्राम जो सफेद सरसों आती है न उसको पीस करके उसका दरदरा पाउडर बनाया गया है वो इसमें डाला गया है अब मिर्ची को चेक किया है ना ही तो मिर्ची को हमको गलाना है और ना ही इसे हमें खड़ा रखना है जितना टाइम हमें इस वीडियो को बनाने में लगा है उतने ही टाइम इस मिर्ची को पकने में लगा है अब इसमें डाला गया है 50 ग्राम के करी मगज का बूरा मगज के सीड होते हैं उनको पेस्ट कर लिया है उनका पाउटर डाला गया है और अब इसमें डाला है इन्होंने 50 ग्राम डेजिगेड़ कोकोनट ये दोनों चीजे होती है ना वो मिर्ची के तीखेपन को कम कर देगी और ये मिर्ची खाने में बिलकुन मीठे बनेगी और अब इसमें डाली है भाईया ने 200 ग्राम के करीब अमचूर पाउडर और 50 ग्राम इसमें डाली है चीनी आप अमचूर और चीनी की मात्रा अपने टेस्ट के अकॉडिंग कम ज़ादा भी कर सकते हैं तो सभी मसालों को मिर्ची में अच्छे से मिक्स कर लिया गया है और ये लेजिए ये हमारी मिर्ची की सबजी जो है वो बन करके रेडी है तो कैसे लगी आप सबको मेरी आज की ये हलवाई वाली मिर्ची की सबजी की रेसेपी अगर आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा मैं मिलती हूँ आप सबसे मेरे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई